आज हमारे साथ हैं शब्दों के जादूगर, पोएट, शायर, लिरिसिस्ट, स्क्रिप्ट राइटर ए.एम. तोराज साहब। और आज भाई का खुद का जो प्रोसेस है लिरिक्स लिखने का वो क्या है?
देखिए मेरा यही है कि मेरा मैं अच्छा एक बात यहाँ बताता चलूँ कि मैंने बाकी बहुत सारी फ़िल्में की हैं, तकरीबन 52 या 51 फ़िल्में हो चुकी हैं। अ, लेकिन जितना अच्छा काम संजय लीला भंसाली जी के साथ हुआ है मेरा, उतना किसी और के साथ नहीं हो पाया। संजय जी के साथ मैंने जितना भी काम किया है, वो 90% चीज़ें मेरी पहली लिखी हुई हैं। सोचा है कि ये मुखड़ा हो सकता है, इस पे ऐसा एक्ट हो सकता है, जो मेरी फैंटेसी मतलब मेरा क्रिएशन है वो।
Original idea.
हाँ, वो तो उस पे संजय जी ने काम किया।
प्रोड्यूसर डायरेक्टर्स का भी अपना एक वो रहता है, फ्लेवर डालने की कोशिश की जाती है, उसको किस तरीके से लेते हो?
जी हाँ। देखिए मैं हमेशा कहता हूँ जो शायर हज़रात हैं हमारे, जैसे मैं मुशायरों में जाता हूँ या पोएट्री के इवेंट में, तो वहाँ शायर मिलते हैं, वो बड़ी तनकीदें करते हैं कि साहब क्रिटिक्स उनका बड़ा रहता है कि साहब क्या शायरी हो रही, एकदम बकवास लिखा जा रहा है फ़िल्मों में तो, और ये हो रहा है और वो हो रहा है। तो मैं उनसे कहता हूँ देखिए भाई, वो बकवास से करना भी इतना मुश्किल काम है कि दस गज़लें लिखना आसान है, एक गाना लिखना मुश्किल है, क्योंकि उसमें एक तो वो धुन के पैरामीटर्स होते हैं और फिर एक साउंड जो कंपोज़र एक सोचता है ना कि ये साउंड निकलना चाहिए, वो होता है, और दूसरा डायरेक्टर की सिचुएशन होती है, तीसरा प्रोड्यूसर की ईगो होती है, उसे भी आपको पैसिफाई करनी है। तो सोचो आपको इतने तीन चार लोगों की ईगो भी पैसिफाई करनी है, धुन भी पैसिफाई करनी है, सिचुएशन भी करनी है, तो वो दो तीन लाइन के मुखड़े में वो तीस हज़ार चीज़ें होती हैं जो एडजस्ट करनी होती है, तो बहुत मुश्किल काम है।
और आप एक्टर्स को ध्यान में रखते हुए भी लिखते हो? आपको बताया जाता है कि इसके ऊपर फ़िल्माया जाएगा?
नहीं यार देखिए, एक्टर के बारे में एक बड़ी चीज़ है, वो मैं कहना चाहूँगा कि एक्टर जो होता है उसका खुद का कोई क्रिएशन नहीं होता है, वो चीज़ों पे एक्टिंग करता है। तो जो लोग उसको सोच के लिखते हैं, क्योंकि उसका तो कुछ उसका कुछ क्रिएशन है ही नहीं, तो उसको सोच के आप लिखेंगे कैसे? वो तो वो रोल करेगा जो हम लिख रहे हैं। इसका नुकसान हो रहा है हमारी फिल्मों को कि एक्टर डिसाइड कर रहा है भाई गाना क्या होना चाहिए। अरे उसे क्या मालूम, वो दूसरे की फिल्म से आ रहा है, हमारी में बात कर रहा है, तीसरे की में जाएगा। यार मैं उस गाने को या राइटर या राइटर उस सीन को या डायरेक्टर उस सिचुएशन को जी रहा है पिछले एक साल से, वो तो एक ही काम कर रहा है ना, आप छह कर रहे हो, तो आप तो इसके साथ इंसाफ कर ही नहीं सकते। लेकिन अब उसी की चल रही है, उसके हिसाब से कपड़े डिसाइड हो रहे हैं, उसके हिसाब से हाई बूझा है कि मैं बैठा हूँ, मेरे बाल उड़ रहे हैं कि नहीं उड़ रहे, यार बालों का क्या ताल्लुक है।
ओरिजिनल आइडिया। सो बेसिकली आप पहले अपनी पूरी जो राइटिंग्स हैं वो लिख लेते हो अपनी सोच के हिसाब से, और फिर धुन उसके हिसाब से, उन सिचुएशन के हिसाब से उस पर परफेक्ट की जाती है।
हाँ। अच्छा, यहाँ लेकिन एक बात और है, ये भी है कि देखिए फिल्म गानों के लिए नहीं होती, फिल्म के लिए गाने होते हैं, ये भी एक मैं इसको मानता हूँ। तो उसमें कहीं ना कहीं वो डायरेक्टर फिर इतना समझदार होना चाहिए कि वो मुझसे वो जो मेरा क्रिएशन है वो वो ले रहा है जो उसकी फिल्म में भी जाता हो, ये भी अप्लाई होता है। और उसमें कहीं ना कहीं मुझे भी या हर राइटर को उसके हिसाब से काम करना चाहिए, उसके हिसाब से चेंज करना चाहिए।
तेरा जिक्र है, उड़ी हाँ, और मतलब इस तरह के वो शब्द लेके आना जिसमें एक शायरी, पोएट्री सब कुछ हो और शब्दों में इतनी ग्रेविटी हो, उस तरह की राइटिंग बहुत सालों के बाद सुनी थी।
या इत्र है। जी, जी।
वो आज भी ज़हन में वो फ्रेश लगता है और वो सुन के मतलब एक माहौल सा बन जाता है। वो कैसे किया?
इंसान का जो जो आइडेंटिटी बनती है उसका वही काम बनता है जो वो अपने जैसा करता है। अगर मैं समीर साहब जैसा काम करूँ या मैं गुलजार साहब जैसा करूँ या जावेद साहब जैसा, या जो बड़ा हमारे बड़े राइटर जिनका मैं फ़ैन हूँ, जैसे आनंद बख्शी साहब का मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, तो अगर हम उनके जैसा या किसी के जैसा भी हम काम करेंगे तो उसमें क्या होगा, एक तो वो अलग नहीं लगेगा क्योंकि हम किसी के जैसा कर ले और, और ऑलरेडी वो काम मार्केट में है या आ चुका है, तो हमें अपने जैसा करना पड़ेगा। और मेरा यही था, जब मैं सर को मिला तो उनको मैंने जब चीज़ें सुनाई तो उनको मैंने यही बोला कि थोड़ी सी ये अलग हैं और थोड़ी सी अटपटी लग सकती हैं, लेकिन ये मेरा स्टाइल है। अगर ये आएगा तो इसमें आप तो इतने बड़े मेकर हैं, आपकी तो कोई बात ही नहीं है, इसमें मेरी पहचान हो सकती है। और उन, उनका ये बड़प्पन है। मैं उनको अगेन मैं यहाँ बहुत बार बोलता हूँ और मैं बोलना चाहूँगा कि मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे उस चीज़ के साथ एक्सेप्ट किया और मुझे कंटिन्यूसली काम दिया।
उड़ी, उसके बोल, उसकी जो राइटिंग वो एकदम अलग थी।
हाँ, वो चूँकि मैंने धुन पे लिखा तो वो धुन का एक अपना साउंड था। उसके क्या होता है ना, धुन की एक रिक्वायरमेंट होती है अपनी खुद की कि उसको किस तरह के लफ्ज़ और किस तरह का ख्याल चाहिए, तो वो मैंने उस पर लिखा तो ऑब्वियसली वो अलग साउंड करेगा। वो मेरा उसमें उसमें धुन ज़्यादा हावी थी मेरे ऊपर, मैं तो कहीं था। फिर भी मैंने कोशिश की, अगर आप देखें तो उसमें कुछ एक ख्याल बनाने की मैंने कोशिश की थी जो अंतरे में जाके बना पाया कि पाँव ज़मीं पे हैं या बादल पे, आके सितारे उलझे आंचल से, और जीली उम्र सारी इस पल में, कुछ भी नहीं अब मेरे कल में। तो वो एक
तो एक बॉलीवुड का स्टाइल तो आपने पकड़ लिया था, लेकिन फिर भी उसमें ख़्याल आपने वो छोड़ा नहीं आपने, वो रखा।
हाँ, मैं अभी अभी भी मैं छोड़ता ही नहीं। अभी भी मैं जैसे घूमर पे अगर हम बात करेंगे, अगर आप उसमें देखें घूमर में, उसमें थारे और महारे के अलावा कोई राजस्थानी वर्ड नहीं है। उसमें हिंदी के वर्ड्स हैं, उर्दू के वर्ड्स हैं, पोएट्री करने की मैंने कोशिश की। वो मैं छोड़ता नहीं, वो मैं कोशिश करता हूँ, क्योंकि कि जिस काम में मैं हूँ नहीं वो मैं क्यों कर रहा हूँ, मुझे नहीं करना चाहिए। फिर वो मैं करूँ या कोई और करे, क्या फ़र्क पड़ता है। चूँकि उस फिल्म का म्यूज़िक संजय जी ने किया था और उनकी वो पहली फिल्म थी एज ए कंपोज़र, तो उनकी भी बहुत जिम्मेदारियाँ थी और उन्होंने बखूबी उसको निभाई और उन्होंने बहुत अच्छी धुनें अलग जो इस उस वक्त इंडस्ट्री में चल रहा था उससे अलग उन्होंने कुछ एक साउंड बनाया, वो धुनें बनाई। और उसमें एक आज तक एक खूबी उनकी ये है, उनकी कंपोजिशन में सभी कंपोज़र अच्छा करते हैं, लेकिन उनकी स्पेशल ये खूबी है कि उनके गाने जो होते हैं वो लिरिक प्रधान होते हैं, है ना, उसमें और धुन और लिरिक्स जो हैं वो यहाँ चल रहे होते हैं और बाकी के जो इंस्ट्रूमेंट या म्यूज़िक है और वो कहीं पीछे चल रहा होता है।
वो उतने हावी नहीं होते।
हाँ, तो उसमें क्या होता है कि उसमें पोएट क्या कहना चाहता है और धुन क्या कह रही है, सिंगर क्या गा रहा है, वो समझ में आता है, तो उसका इम्पैक्ट ऑब्वियसली ज़्यादा ही होता है।
बनिस्बत अ, हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री के लिए जैसे गीतकारी करनी है तो क्या चीज़ें चाहिए?
देखिए, हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री के लिए गीतकारी करनी है तो पहले तो हमें अच्छा सुनने वाला होना चाहिए, क्योंकि वो अच्छा फ़नकार हो ही नहीं सकता जो अच्छा सुनकार नहीं होता है। तो पहले तो ये है कि हमको स्टडी करनी चाहिए फ़िल्मों की और किस तरह के गाने होते आए हैं और किस तरह के गाने होते हैं और हमको प्रोज़ पे थोड़ा-सा ज़्यादा ध्यान देना है और शायरी भी पढ़नी है, क्योंकि कहीं हाँ, क्योंकि कहीं न कहीं हमको कितना ही भी उसमें हम सिचुएशनल कर लें, कितना ही भी धुन के हिसाब से, लेकिन कम से कम वो जो ख़्याल है, वो तो आपको अगर आप पोएटिक हैं, अगर आप पोएट हैं, वो तभी आएगा।
रोज़ मतलब थोड़ा दर्शकों को बताइए।
तो वो आप कब बनेंगे जब आप पोएट्री से प्यार करेंगे और पोएट्री से आपका लगाव होगा। अच्छे-अच्छे शायरों को सुनिए और फिर जब आपकी दुकान में यूँ कह लीजिए सामान रखा हुआ होगा तो फिर आप जो है सामने वाले को अगर वो 10 चीज़ें लेने आया तो कम से कम 5 तो आप डिलीवर कर ही पाएँगे ना। अगर आपके पास सामान रखा हुआ है, जमा किया हुआ आपने, और अगर नहीं है तो क्या दे पाओगे? तो इसलिए तैयारी तो आपको करनी पड़ेगी।
बाजीराव मस्तानी में जो गाने लिखे आपने वो भी एकदम अलग तरह के गाने थे कि आयत आपने इस तरीके से लिख दिया कि वो सुनिए तो ऐसा लगता है कि यार ये इस समय कौन इस तरह के लिरिक्स लिख सकता है।
एक्चुअली वो आयत भी मेरा पहला ही लिखा हुआ गाना, मैंने पहले लिखा था, फिर संजय जी ने उसे कंपोज़ किया। और आप यकीन मानें कि वो गाना कोई अ, अ, जब वो बना गाना और वो उस उसके साथ वो ऐसा बर्ताव नहीं किया गया जैसा बाकी गानों के साथ हुआ। वो गाने का ये था, वो शूट भी आप देखें तो बहुत ज़्यादा शूट नहीं किया, दो लाइन शूट कर दी उसकी, डाल दिया। लेकिन उस गाने की अपनी एक पावर थी कि वो इंडिविजुअल गाना चलना शुरू हुआ और जब चलना शुरू हुआ तो फिर उसको फुटेज पे डाल दिया गया। तो उस गाने का यही है कि वो अपने बलबूते पे चला, वो फ़िल्म के बलबूते पे नहीं चला वो गाना।
जी भाई, अब बाजीराव मस्तानी की हम बात कर रहे थे, कंपोज खुद संजय लीला भंसाली ने किया।
जी हाँ।
उस समय आपको किस तरीके से उन्होंने ब्रीफ दिया, क्या कुछ बताया था?
हाँ, वही फ़िल्म के हिसाब जैसा कि ये गाना तो उन्होंने मेरा पहले ही ले लिया था, उनको पसंद था ये मुखड़ा।
तो पहले ही सुना हुआ था ये।
हाँ, मैंने उनको सुनाया था कि वही तुझे याद कर लिया है आयत की तरह, कायम तू हो गई है रिवायत की तरह, मरने तलक रहेगी तू आदत की तरह। इतना ही मुखड़ा था, तो वो उन्होंने पहले ही उनको अच्छा लगा था, उन्होंने ले लिया था और कंपोज़ किया। हमें पता नहीं था ये कहाँ डालेंगे, क्या सिचुएशन है, कुछ नहीं। और बाकी के गाने जो थे वो फिर सिचुएशन पे किए और फिर वो बहुत चले और पसंद आए लोगों को।
एक तो ये भी जानना चाहूँगा कि जब एक म्यूज़िक कंपोज़र खुद डायरेक्टर हो और लिरिक्स राइटर के साथ उसकी एक अच्छी ट्यूनिंग हो, कैमराडरी हो, तो क्या उससे इस तरह का म्यूज़िक निकल के, गाने निकल के आते हैं?
जी हाँ, बिल्कुल ये अच्छा अच्छा है ये। ये इसमें एक बेनिफिट ये हो जाता है कि जो हम चीज़ जैसे कंपोज़र के साथ पहले साउंड के एतबार से या दूसरे एतबारों से जो म्यूज़िक के पैरामीटर्स होते हैं, उनके हिसाब से एक राइटिंग कंप्लीट होगी। फिर दूसरा नंबर डायरेक्टर का आता है कि वो फिर अपने हिसाब से चीज़ें करता है, नहीं यहाँ हटा के ये कर दो, मेरा ये नहीं जा रहा। तो उसमें क्या होता है, चीज़ ख़राब होती है, फिर उसमें से निकाल के वो डालो, फिर उसमें यहाँ पे क्या है, संजय जी प्रोड्यूसर भी होते हैं, और संजय जी डायरेक्टर भी होते हैं और म्यूज़िक डायरेक्टर भी होते हैं, तो वो सारी तीनों चीज़ें ना एक साथ हो जाती हैं। तो उसमें वो बड़ी पुख्ता चीज़ आती है कि जो आ गई वो आ गई, अब उसमें रद्दो-बदल नहीं है। रद्दो-बदल करने में हमेशा जो है चीज़ें ख़राब हो, ज़रूरी नहीं कि अच्छी हो, वो ख़राब भी होती हैं, तो वो ख़राब होने के चांसेस कम हैं। तो ये एक बेनिफिट है और जो हो गया एक बार चीज़ वो हो जाती है, उस पर फिर दोनों लोग जो हैं वो कॉन्फिडेंट हो जाते हैं और वो चीज़ फिर बहुत देर तक और आगे तक जाती है।
एक लिरिक्स राइटर के लिए पढ़ना, सुनना, ऑब्जर्व करना अपने आसपास जो मौजूदा जो सोसाइटी है, समाज है और क्या घट रहा है वो बहुत ज़रूरी है।
जी हाँ, बिल्कुल बहुत ज़रूरी है। जब तक हमारी स्टडी नहीं होगी, देखिए जैसे हमने पहले ही बात की कि राइटर जो होता है, जो क्रिएटर होता है, वो सारी चीज़ें अपनी थोड़ा ही क्रिएट करता है। वो उसके एहसास जो होते हैं वो इतने नहीं हो सकते जितने वो कहता है। तो इसका मतलब आसपास के भी होते हैं। तो कभी कभी जो हम गाना लिख रहे होते हैं उसमें ठीक है सिचुएशन तो फिल्म की चल रही होती है, लिख हम रहे होते हैं, लेकिन कहानी किसी और की चल रही है। कोई हमारा दोस्त जिसने कोई कहानी बताई, जिस दोस्त के साथ कुछ हुआ या हमने कुछ देखा, कहीं देखा, हमने कहीं वीडियो में देख लिया कुछ, जो वो दर्द, वो तकलीफ़ या वो खुशी या वो कुछ ड्रामा हमने महसूस कर लिया और वो हमने लिख दिया, तो ऐसा भी होता है।
ये बिनते दिल या खलबली कितने दिनों में बना या कितने वक्त में बना ये?
देखिए बिनते दिल आप यकीन करें मेरे ख्याल से संजय जी कंपोज करते जा रहे थे सिटिंग में और मैं लिखता जा रहा था। तो ये फटाफट वहीं मैं पहले लिख रहा था शायद, या वो कंप हमारा ये भी तय नहीं था, सिटिंग में ये गाना मैंने लिखा और उन्होंने इसको कंपोज किया। मेरे ख्याल से आधा एक घंटा लगा हुआ इसको सर को कंपोज करने में, मुझे लिखने में। हाँ, खली बली मैंने धुन पे लिखा, खली बली मैंने धुन पे लिखा और घूमर मैंने वो भी धुन पे लिखा और इस उसमें गाना और बहुत खूबसूरत था, एक दिल है एक जान है दोनों, वो मैंने पहले लिखा, मेरी पहली लिखी हुई पोएट्री है और सर ने उस उस पर उसको कंपोज किया।
आपके दो गाने डिकोड करना चाहूँगा, बिनते दिल मिसरिया और खली बली, दोनों के बारे में बताइए, वर्ड्स के, अल्फाज के मतलब क्या है, कहाँ से आए ये
हाँ देखिए खली बली तो वो, जो गाना है, मैं सऊदी बहुत जाता रहता हूँ हाँ पोइट्री के हवाले से, तो वहाँ उसमें एक ये था, वो वो खली बली वहाँ बहुत बोलते हैं वो आ, कि मतलब कोई भी मैटर हुआ खली बली करो यार, मतलब ख़त्म करो इसको, मतलब मुझे इसमें इंटरेस्ट नहीं है, मुझे कोई लेना देना ही नहीं इन चीज़ों से।
मुशायरे के लिए,
तो वो मुझे एक था मेरे जहन में कि यार ये जो है वो मैं कहीं यूज़ करूँगा। और वो सिचुएशन मिली कि एक राजा है जो जो किसी के इश्क में इतना पागल हो गया कि उसको दिल्ली की सल्तनत में कुछ नहीं पड़ी हुई, वो वहाँ के बिस्तरा बोरे लेके वहाँ जाता है और वो डेरा डाल देता है। वो मतलब वो कह रहा है कि यार ये खली बली करो, ये जो ये राजनीति की बातें और ये सल्तनत, ये खली बली करो मेरे सामने से, मैं इस वक्त प्यार में हूँ। तो वो एक ये सिचुएशन थी, वो मैंने डाल दिया। उसमें फिर एक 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 हुक लाइन थी जो कोरस की लाइन थी वो, हाँ हाँ, वो कलबैया कैस वल्ला, कलबैया कैस वल्ला, और उसे लोग कलबैया गैस वल्ला भी कुछ बोलते थे।
जो गलत लोग हमेशा बोलते हैं। <laughs>
हाँ, बड़ा कॉमिक था। तो उसका मतलब ये था कलबैया कैस वल्ला, मतलब कैस यहाँ मैंने मजनू से हाँ जोड़ा है, मजनू का नाम था, और कल्ब कहते हैं जो हमारा कल्ब होता है ना, दिल, तो वो कह रहा है कि वल्ला मतलब कसम खुदा की, तो उसका मतलब ये था, वो कह रहा है कि भाई कसम खुदा की, वो कसम खा रहा ऊपर वाली कि मेरा जो दिल है वो बिल्कुल मजनू की तरह हो गया है।
दिल, दिल, दिल।
तो ये सब ये सब ये सब ताम झाम और ये रानी और ये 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 हमारे वज़ीर और ये महल, ये हटा के तरफ फेंको, मैं इश्क में हूँ। तो वो ये उसका मतलब।
अब हीरा मंडी की बात करते हैं, लेटेस्ट वो काम है और उसके भी म्यूज़िक, क्योंकि संजय लीला भंसाली की अगर फ़िल्मों की बात करें तो सेट और कॉस्ट्यूम और एक्टिंग के अलावा सबसे ज़्यादा उनकी म्यूज़िक और लिरिक्स की बात होती है। और जब म्यूज़िक की बात आएगी तो शायद वो आपके साथ जो जुगलबंदी है उसकी बात करना तो मतलब ऐसा हो जाता है उसके बिना वो चीज़ें होंगी ही नहीं।
देखिए, पहले तो मैं ये एक बात यहाँ नहीं, बिल्कुल ये बात सच है कि संजय जी जो गाने पिक्चराइज करते हैं ना, वो मेरे ख्याल से पूरी फिल्म जितने पैशन के साथ वो इंसान काम करता है, मैंने और किसी को इतने इतना पैशनेट फिल्म के लिए होते हुए देखा नहीं। और उनके गाने भी जो वो पिक्चराइज करते हैं वो कुछ अलग बात होती है। तो इसमें भी हमारे साथ, इसमें तो खैर बहुत लंबी सीरीज़ है ये और आठ एपिसोड हैं, तो ये फिल्म नहीं थी, तो इसमें हमें ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी। तिलस्मी बाहें जो है वो मेरा पहले लिखा हुआ गाना है, अगेन वो भी यही था कि वो तिलस्म जो एक नया साउंड तय और सह का बन के आएगा तो वो शायद कुछ अच्छा लगेगा। और उसमें एक एक वर्ड को मैंने और बार बार यूज़ किया, खाइयाँ खाइयाँ, वो तो वो भी एक यही था कि एक साउंड आए बाहर, वो किया। फिर दूसरा वो उसमें एक गाना है जो मुझे बेहद पसंद है, चौदहवीं शब को कहाँ चाँद कोई ढलता है, हाय पानी में कौन जलता है। तो वो मुझे उस मेरे जहन में पुराने मुजरे जो है चलते हैं, मैं उनसे बड़ा इंस्पायर हूँ।
वही मैं बोलने भी वाला था।
हाँ, तो वो एक साउंड था कि भाई वो चौदहवीं का चाँद हो तुम, वो भी एक साउंड था। तो, तो उस, उस साउंड को मैं किसी अलग तरीके से कुछ कहना चाहता था। मैं सोचा था कि मैं स्टार्ट ही इससे करूँ और कुछ ऐसा कुछ बात हो जाए, और वो मुझे मौका मिला उसमें। और इसमें एक गाना और है जो बाकी सारे सारे ही अच्छे हैं और बहुत अच्छे सर, सर ने कंपोज किए हैं और बहुत ठहराव के साथ, और वही लिरिक प्रधान गाने हैं, तो आ, मेरे लिए ये बहुत खुशी की बात है और बहुत अच्छी बात है। आज़ादी, तो इसमें एक पार्ट था जो आधी आबादी होती है, जैसे फीमेल एक पार्ट है, मेल एक पार्ट है, तो दो पार्ट हैं इस हिंदू पूरी दुनिया में कि जो आधी आबादी है उसका कहीं आज़ादी में कहीं बहुत कम जिक्र हुआ है, किस्से कहानियों में कहीं आ गया, फिल्मों में कहीं दिखा दिया, लेकिन जो गाथाएं गाई जाती हैं, जो गाथाएं पढ़ी जाती हैं, वो मेल्स की पढ़ी जाती हैं। तो फीमेल सोचो, जो मेल्स थे वहाँ लड़ रहे थे और फीमेल लाइफ पार्टनर होती है, तो सोचिए कि आधी जिस फीमेल का हस्बैंड उसमें शहीद हुआ है तो वो तो आधी खुद शहीद हो चुकी है औरत, घर में बैठ के वो खाना खिला के उसने वो जंग लड़ी है जो उस आदमी ने आधी, जो उस आदमी ने फ्रंट पे लड़ी, तो आधी जंग उसकी है। तो फीमेल का कहीं जिक्र नहीं था। तो मुझे खुशी ये मिली कि कम से कम किसी भी तबके की फीमेल रही हो, उनका जो आज़ादी में था वो बिल्कुल था, हर फीमेल का था। तो कहीं ना कहीं वो फीमेल के पॉइंट ऑफ व्यू से गाना लिखना है और वो फीमेल की बात करनी है आज़ादी में, और फिर आज़ादी पे इतने गाने बन चुके हैं, उनसे कुछ थोड़ा अलग भी हो और वो बात हो। तो इसलिए मैं बहुत आ, मैंने मज़ा किया और मैं मुझे बड़ी खुशी हुई ये गाना करके।
भाई आप ये बताइए, सबसे बड़ा चैलेंज क्या है एक लिरिक्स राइटर के लिए इस समय, और जो पढ़ा लिखा हो?
देखिए, सबसे बड़ा चैलेंज तो यहाँ लिरिक्स राइटर छोड़ दीजिए, राइटर के लिए ही है, क्योंकि हमारी इंडस्ट्री एक अलग दिशा में जो है वो घूम रही है। मतलब पिक्चर या गाना वो एक्टर का हो जाता है, मेरे को ये समझ नहीं आया, जबकि एक्टर का वो है, एक्टर का गाना नो डाउट वो सबका गाना है, तो वो गाना कहीं ना कहीं फाइनली एक्टर का बन के रह जाता है। फिल्म फला एक्टर की फिल्म, गाना फला एक्टर का। तो इस चीज़ से मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंट हूँ और तकलीफ़ में हूँ कि ये गलत बात है। और इसमें कोई बहुत बहादुरी की बात नहीं है जो एक्टर कह रहे हैं कि ये हमारा गाना, ये किसी का हक मारना और उस पर, उस हक पे खड़े होके उसे कुचल के अपना कद बड़ा करना, ये कोई बहुत बहादुरी की बात नहीं है, ये बहुत ही बुज़दिली की बात है मेरे हिसाब से। और ये, ये जो एक्टर हैं जो हमारी फिल्म इंडस्ट्री का फेस बने हुए हैं, हालांकि इसका नुकसान हो रहा है फिल्म इंडस्ट्री को, क्योंकि एक्टर को आपने इतना बड़ा बना दिया है, इतना बड़ा फेस कर दिया है कि फिर आप खुद पूरी इंडस्ट्री जूझ रही है उनके इर्द गिर्द, डायरेक्टर को एक्टर नहीं मिल रहे, क्योंकि एक्टर है ही नहीं, एक्टर बन ही नहीं पा रहे ना। जब आप जो फेस बन गए उन्हीं पे लटके हुए हैं आप, उन्हीं पे आप झूल रहे हैं, तो जाहिर सी बात है और नए बनेंगे नहीं, और उससे नुकसान इंडस्ट्री का हो रहा है कि डायरेक्टर अस्सी है अच्छी फिल्म बनाने वाले और हीरो आठ हैं, हर आदमी उन्हें ढूंढ रहा है, एक आदमी के हिस्से में दस लोग आ रहे हैं, तो ये अच्छी फिल्म के संकेत नहीं है।